Very good morning to all of you. B.Sc part second के जो सेकंड पेपर हम पढ़ रहे हैं, जिसमें कि हम जो जितने भी फ्लावर, फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनकी स्ट्रक्चर, उनके डेवलपमेंट और रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ते हैं। कई लेक्चर हमारे हो चुके हैं जिसमें कि हमने उनकी जो है vegetative part as well as reproductive part का जो है स्टडी की है, उनकी क्या स्ट्रक्चर होती है, वो किस तरह से वर्क करते हैं, उनकी डिफरेंट फॉर्म्स क्या हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पर हम जो है वेजिटेटिव पार्ट की बात नहीं करेंगे अभी हाल फिलहाल, क्योंकि हम वो बहुत डिटेल में पहले पढ़ चुके हैं। रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करते हैं जिसमें कि हमने फ्लावर पढ़ा था और फ्लावर में जब हमने स्टडी की थी तो उसके हमने चार वर्ड पढ़े थे। चार वर्ड में हमने सबसे पहले बाहर, अगर आपको थोड़ा ध्यान हो तो सबसे जो भारी वाले था वो जो था कैलेक्स था, कैलेक्स के बाद कोरोला और कोरोला के बाद एंड्रोशियम और फिर गायनोशियम। तो इसमें जो पढ़ा था हमने कि कैलेक्स और कोरोला जो होते हैं वो जो है एक तरह से नॉन एसेंशियल पार्ट किसी भी फ्लावर के होते हैं और कैलेक्स और कोरोला को मिलाकर हमने पेरियंथ भी कहा था। इसके बाद हमने एंड्रोशियम और गायनोशियम पढ़ा था जो कि किसी भी, अ, फ्लावर के जो है एक एसेंशियल पार्ट के अंतर्गत आते हैं। और इसमें से एंड्रोशियम तो, तो, अ, तो जो था वो मेल, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट था और जो गायनोशियम है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। तो इस तरह से जो है हमने एक पूरे फ्लावर की स्ट्रक्चर पढ़ी थी। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पॉलिनेशन की। अगर थोड़ा सा आपको ध्यान हो तो जब हमने कोरोला पढ़ा था तो हमने कहा कोरोला जो होता है उसका मेन वर्क होता है पॉलिनेशन के लिए सहायता देना, यानी कि बहुत अट्रैक्टिव पार्ट फ्लावर का होते हैं, तो वो पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर ये जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है सबसे पहले कि व्हाट इज़ पॉलिनेशन, की आखिर में पॉलिनेशन है क्या। तो इस वाले ई लेक्चर में हम पॉलिनेशन के बारे में पढ़ेंगे, पॉलिनेशन के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, एक टाइप के बारे में हम यहाँ पर पढ़ेंगे और बाकी जो है आगे वाले लेक्चर्स में कंटिन्यू ये रहेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पॉलिनेशन होता क्या है। पॉलिनेशन हिंदी में हम कहें तो परागण। परागण क्या है, डेफिनेशन परागण की क्या होती है, ये कई बार आपसे जो है वेरी शॉर्ट आंसर यानी कि सेक्शन ए में जो, अ, प्रश्न आते हैं जिसमें से कि आपको एक लाइन में या दो लाइन में आपको उत्तर देने होते हैं, डेफिनेशंस प्राय आपसे वहाँ पूछी जाती हैं। तो वहाँ पर इस तरह के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं कि राइट, ए, व्हाट इज़ पॉलिनेशन। देख लेते हैं डेफिनेशन क्या होती है। What is pollination? Transfer of pollen grains from the anther to the stigma of flower is known as the pollination. यहाँ पर आपको तीन चीज़ें नज़र आ रही हैं, एंथर है, पोलन ग्रेन्स है और स्टिग्मा है। इन तीनों चीज़ों के बारे में हम जब एंड्रोशियम और गायनोशियम हमने पढ़ा था, फ्लावर की स्ट्रक्चर पढ़ी थी, तो हम वहाँ पढ़ चुके हैं। पोलन ग्रेन्स जो है वो किस में होते हैं, मे-, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में होते हैं। जब हमने एंड्रोशियम की बात की थी तो वहाँ हमने पढ़ा था इसको। और एंथर में जो है हमने पढ़ा था परागकोश होते हैं और परागकोश के अंदर जो है पोलन ग्रेन्स होते हैं। और ये पोलन ग्रेन्स जब गाइनोशियम के स्टिग्मा वाले पार्ट पर, यानी कि जो ऊपर ही ऊपर टॉप मोस्ट पार्ट होता है स्टिग्मा, हिंदी में हम कहें तो वर्तिकाग्र, इस वर्तिकाग्र तक जो पहुँचते हैं तो इस पूरे के पूरे प्रोसीजर को हम क्या कहते हैं, pollination कहते हैं। यानी कि सिंपल से लैंग्वेज में या साधारण सी भाषा में हम कहें तो पराग कणों का जो है एंथर से जो है स्टिग्मा तक पहुंचना या वर्तिकाग्र तक पहुंचना pollination कहलाता है। अब ये किस तरीके से होता है, इसमें कितने प्रकार होते हैं वो आगे हम पढ़ेंगे। तो दो तरह का pollination हो सकता है, परागण दो तरह से हो सकता है, ऑटोगेमी और एलोगेमी, यानी कि स्वपरागण और परपरागण। स्वपरागण को हम सेल्फ pollination भी कहते हैं और एलोगेमी को हम क्रॉस pollination भी कहते हैं। तो क्रॉस pollination और जो है सेल्फ pollination, इन दोनों को हम कहते हैं। तो दोनों नाम आपको पता होना चाहिए कि ऑटोगेमी को जो है हम सेल्फ pollination भी कहते हैं और एलोगेमी को हम क्रॉस pollination भी कहते हैं। अब किस तरह से होते हैं ये हम देख लेते हैं। पहले हम बात कर रहे हैं ऑटोगेमी की। ऑटोगेमी जैसा कि मैंने आपको बताया अभी, सेल्फ pollination भी हम इसको कहते हैं और सेल्फ pollination को अगर हिंदी में कहें तो स्वपरागण। अब स्वपरागण होता है क्या? स्वपरागण यानी कि ऑटोगेमी नॉर्मली जो है ऐसे प्लांट्स में होती है जिसमें कि एक ही जो है पौधे पर या एक ही प्लांट पर जो है वो मेल और फीमेल फ्लावर्स होते हैं। और अगर मेल और फीमेल फ्लावर अलग अलग प्लांट पे हैं तो फिर उसमें जो है ऑटोगेमी नहीं होती है। वहाँ हरदम क्या मिलेगी आपको, वहाँ पर आपको हरदम क्या मिलेगी, एलोगेमी मिलेगी, यानी कि वहाँ हरदम पर परागण होगा। परागण के लिए किसी ना किसी माध्यम की जरूरत होगी ही होगी। किसमें? क्रॉस pollination में। यहाँ पर हम बात करते हैं एक डेफिनेशन की कि ऑटोगेमी होती क्या है। Transfer of pollen grains from the anther to the stigma of the same flower, यानी कि एक ही फ्लावर में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के में से जो है पोलन ग्रेन्स का एंथर से जो है स्टिग्मा तक पहुंचना क्या कहलाता है, ऑटोगेमी कहलाता है। अब ऑटोगेमी दो तरीके की हो सकती है, होमोगेमी हो सकती है और क्लिस्टोगेमी हो सकती है। होमोगेमी क्या होती है ये आपको इस डायग्राम में आपको समझ आता है। होमोगेमी की परिभाषा में आपको बताऊं, परागकोश, जब परागकोश और वर्तिकाग्र जो है वो एक ही समय पर मेच्योर हों तो इस तो इसको हम क्या कहते हैं, होमोगेमी कहते हैं। हिंदी में अगर हम कहें तो इसको कहें कि हम समकाल पक्वता, यानी कि परागकोश और जो स्टिग्मा होते हैं वो एक ही समय पर मेच्योर होते हैं और इसको हम क्या कहते हैं, होमोगेमी कहते हैं। अब इसमें होता क्या है, इसमें क्या होता है कि एक ही अगर फ्लावर है उसी के पोलन ग्रेन्स हैं तो या तो उसी पौधे के जो है स्टिग्मा तक कीट या वायु के द्वारा पहुँच जाते हैं। दूसरा क्या होता है, एक एग्जाम्पल आपको इसका दिया जाता है, जिधर गुलेबास का जो फ्लावर होता है उसमें जो पुंकेसर होते हैं उसके जो लंबे जो है पुतंतु होते हैं वो आपस में इस तरह से देखिए आप कुंडलित हो जाते हैं और इसके कारण क्या होता है, जो परागकोश होते हैं और स्टिग्मा होते हैं वो एक दूसरे के बहुत पास आ जाते हैं और जैसे ही जो है परागकोश जब फटेंगे मेच्योर होके तो जो परागकण है वो आप आराम से जो है स्टिग्मा पर फैल जाते हैं और Pollination की प्रक्रिया हो जाती है। तो ये किसका एग्जाम्पल है, होमोगेमी का। इसके बाद इसी तरह से जो है सूर्यमुखी के जो डिस्क फ्लावर होते हैं उनमें जो है उसका जो पुंकेसर होता है वो युक्त कोशी होता है और उसके जितने भी संयुक्त परागकोश होते हैं वो क्या होते हैं, एक नाल के रूप में पूरा, एक ट्यूब के रूप में पूरी वर्तिका को घेरे हुए रहते हैं और जैसे ही इन पुष्पों के परागकोश जो होते हैं वर्तिका से पहले जो है क्या हो जाएंगे, मेच्योर हो जाएंगे और फट जाते हैं और जो इससे पोलन ग्रेन्स निकलते हैं वो इसकी ट्यूब की भीतरी सतह पर बिखरे रहते हैं और जब जो है स्टाइल जो होती है वो लंबाई में वृद्धि करती हुई इस नाल की ये ट्यूब बनी हुई है ना, इस ट्यूब के ऊपर से निकलेगी तो वो जो है परागकण इसकी जो है साइड वाली जो है इस, इस पर लग जाते हैं। ये आपको डायग्राम में दिख रहा है, ये देखिए ये डायग्राम में आपको दिख रहा है, ये इस तरह से देखिए आप। तो ये ट्यूब जब जब ये निकलेगी, ट्यूब यहाँ से निकलेगी तो इसके साइड में से जो है क्या लग जाएंगे इस पर जो है परागकण या पोलन ग्रेन्स लग जाते हैं और इसमें इस तरह से जो है Pollination की क्रिया होती है। तो ये क्या कहलाती है, ऑटोगेमी का कौन सा है एग्जाम्पल है, होमोगेमी, जो कि मैंने आपको दो उदाहरण बताए। इसी तरह से सदाबहार का जो फ्लावर होता है उसमें जो है दलपुंज जो होता है क्या होता है, संयुक्त दलपुंज की जो नलिका होती है, ट्यूब होती है, बहुत ज़्यादा सक्रिय होती है, यानी बहुत पतली सी होती है। बात करी हमने किसकी, ऑटोगेमी की कौन से टाइप की, होमोगेमी की। उदाहरण मैंने आपको दो बताए हैं। इसके बाद ऑटोगेमी में दूसरा है क्लिस्टोगेमी। अब क्लिस्टोगेमी में क्या होता है, क्या होती है क्लिस्टोगेमी, होती क्या है, इसको हिंदी में कहें तो अनुन्मील्य परागण इसको हम कहते हैं। और इसमें क्या होता है कि कई जो द्विलिंगी फ्लावर होते हैं वो जो है कभी भी नहीं खुलते और ऐसे जो फ्लावर होते हैं उनको हम जो है क्लिस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं, यानी कि फ्लावर कभी भी ओपन नहीं होते। तो ऐसे में फिर Pollination होता कैसे, कैसे होता है, आपको इस डायग्राम में आपको समझ आएगा। इस तरह से पूरा आप देख सकते हैं। इसमें क्या होता है कि जो परागकोश होते हैं, एंथर होते हैं, वो क्या होते हैं, स्टिग्मा के बहुत पास आ जाते हैं या स्टिग्मा से सटे हुए रहते हैं और जो परागकोश होते हैं वो इस जो है उनका स्फुटन नहीं होता है और परागकण जो है परागकोश में ही क्या हो जाते हैं, एंथर्स जो होते हैं, ए, जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वो एंथर में ही क्या होते हैं, जर्मिनेट हो जाते हैं और उनकी जो जर्म ट्यूब है वो बाहर आ जाती है। परागकोश की जो सेल होती है उसको तोड़ती हुई कहाँ तक पहुँच जाती है, स्टिग्मा तक पहुँच जाती है और Pollination की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। और इस तरह के जो फ्लावर होते हैं वो नॉर्मली कैसे होते हैं, कलरलेस होते हैं, उनमें स्मेल भी नहीं होती और नेक्टर भी उनमें नहीं होता। उदाहरण इसका कॉमेलाइना है, जिसमें कि दो प्रकार के फ्लावर भी मिलते हैं, ऊपर वाले जो प्लांट होते हैं वायवी प्ररोह जिसे हम कहते हैं, उसके जो फ्लावर होते हैं वो खिले हुए होते हैं, कलर्ड होते हैं, लेकिन जो अंदर अंडरग्राउंड जो इसकी ब्रांचेस होती हैं उन पर छोटे छोटे जो हैं कलर लेस जो हैं ये क्लिस्टोगैमस फ्लावर मिलते हैं। तो ये उसके कुछ उदाहरण हैं जिसके के द्वारा हम इसको क्लिस्टोगैमी को समझ सकते हैं। तो हमने जो है आज Pollination के बारे में पढ़ा, Pollination किसको कहते हैं ये हमने पढ़ने और समझने की कोशिश की। उसके बाद हमने सिर्फ सेल्फ Pollination की बात करी, जिसको कि हम क्या कहते हैं, ऑटोगैमी भी कहते हैं, जिसमें हमने होमोगैमी पढ़ी और क्लिस्टोगैमी पढ़ी। होमोगैमी यानी कि परागकोश और वर्तिका जब एक ही समय पर परिपक्व होंगे तो इसको हम कहते हैं होमोगैमी, जिसमें कि हमने एग्जाम्पल पढ़ा, किस किस का पढ़ा हमने, एक तो गुलिबास का पढ़ा और जो है सूर्यमुखी के जो डिस्फ्लावर है उनके बारे में पढ़ा, सदाबहार के बारे में पढ़ा, और इसके बाद क्लास्टोगैमी के एग्जाम्पल हमने पढ़े, वायलो अच्छा वायोला और जो उसकी खट्टी बुट्टी जो फ्लावर होते हैं उनमें भी जो है क्लिस्टोगैमी फ्लावर्स पाए जाते हैं। आपको ये ध्यान होना चाहिए कि जो है क्लिस्टोगैमी फ्लावर्स किससे कहते हैं, इनकी क्या विशेषता होती है, कलरलेस होते हैं नॉर्मली और इनमें नेक्टर नहीं होता। तो ये अगर आपसे पूछा जाए कि write the two any important feature of cleistogamous flower, तो आप लिख सकते हैं कि जो है मेनली खुलते नहीं है, एक तो जो परिभाषा है बता रही है वो तो है ही, साथ में इनमें कलर नहीं होता, नॉर्मली जो है कलरलेस होते हैं, स्मेल लेस होते हैं और साथ ही इनमें नेक्टर भी नहीं पाया जाता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे जो कि हमने इसके अंतर्गत पढ़े। तो आज हमने इस Pollination के बारे में पढ़ा है। नेक्स्ट टाइम में हम Pollination के दूसरे प्रकारों के बारे में पढ़ेंगे। तो आप अपने आसपास के फ्लावर को देखने और समझने की कोशिश करेंगे किस तरह से उनमें जो है इस तरह का Pollination होता है। Thank you, thank you so much.